यहां सोनिया जी बैटी वी हैं सोनिया जी का मैं बड़ा सम्मान करता हूं सर सोनिया जी मुझे जो लगता है कि उनके पार्टी की उनकी दो मनस्तिती है उनको दो काम करना है बेटे को सेट करना है और दमाद को भेट करना है लविश्वास प्रस्ताव किसलिए आया यहां सोनिया जी बैटी हुई है सोनिया जी का मैं बड़ा सम्मान करता हूं सर सोनिया जी मुझे जो लगता है कि उनके पार्टी की उनकी दो मनस्तिति है वो एक हिंदू सब्वेता संस्कृति में बिलीब कर रही है इसलिए अलोकिका पूरा किताम में लिखा हुआ है कि क्या क्या करना ची एक भारति नारी को उसका पूरा का पूरा पीक्चर सोनियां जी देती है उनको दो काम करना है, बेटे को सेट करना है और दमाद को भेट करना है, जिसका नेम ले रहा है वो बोले ना, जिसका नेम ले रहा है वो बोले, ये लोग को बोल रहा है, अध्याक्षिती जिसका नाग लिया ले रहा है, वो सदक में मौझूद है, वो अब्जेक्शन नहीं क करने दूसरे क्यों अब्जेक्शन कर रहे वह खुद सदक में मौझूद है उनको कोई इतराज नहीं है दूसरे इतराज करने वाले कौन होते हैं अब आप समझे सर मैंने दोनों बाते कहीं कि बेटे को सेट करना है और दमाद को भेट करना मैं अपने बात पर कहा है मूँ सर आप यह समझे सर इए यह केस है सर इंकम टेक्स का केस सल रहा है नेचनलल हेलाड का इंकम टेक्स का केस सल रहा है ट्रिबूनिल में जो भी पेपर कहेगी कॉंग्रेस मैं on the floor of the house जो है इसको रखने को तयार हुँ और यदि इसमें एक भी बा अंग्रेस पार्टी को सुनना चीज़ सर इनकाम क्टैक्स अथारिटी ने कहा कि यह फॉन्डेशन के जितने इनके केस है नेश्नल लेहराड के जितने केस है उसकी ऐसेस्मिन्ट करे अगया हाई कोट का आदैसर था कि इसको जो है सेंट्रलाइस करना यह हाई कोट का आधेसर अभी अभी यह सुप्रिम कोट चले गए अब आप समझेए कि इंकम टैक्स से बचने के लिए एक लाख एक लाख रुपईया देखे कोई पांच हजार करोड की कमपनी ले सकता है ये मैडम सोनिया जी और राहूल जी बता सकते हैं सर कोई दूसरा नहीं बता सकते हैं और ये क आ रहे हैं कि केवल हमारे उपर ये चीजे होती है यहां जीम सीदेश्वर बैटे में सर हमारे पार्टी के सांसद हैं जीम सीदेश्वर अभी 80 करोड रुपईया उन्होंने इंकम टैक्स में भराए सर यदि मोदी जी आपको छोड कहने की बात करते हैं तो अपने पार्टी के भी लोग जो दोसी हैं उनको भी 80 करोड रुपईया दिया मैं और रिकॉर्ड कर रहा हूं सर जीम सीदेश्वर को 80 करोड देना पड़ा बीजेपी के चार बार के सांसद हैं और आप इंकम टैक्स के लिए बचाव करने के लिए सुप्रिम गोड जाने की बात करते हूं इडी की रेड होती है सर और मैं आपको बताओ कि भाग गया है भंडारी है मैं उसका पूरा नाम नहीं लूँगा क्योंकि भंडारी कोई भी हो सकता है सर किसी भी दिन वो यूके से लौट कर आ जाएगा मैंने इसी हाउस में कहा था कि किसी आदमी का जो है दमाद जी का जो बल हुआ इस कोट का ओडर है सर उस कोट के ओडर में फंपी ने ये एक्सेप्ट किया कि उसने जो दमाद जी है दमाद जी के नाम पर कौन दमाद कोई भी दमाद हो सकता है इनको दमाजी से क्या प्रावलम है सर मेरा भी दमाज हो सकता है 12 बारा ब्राहिंसन स्क्वाइर थंपी ने जिसको थंपी में कोट ने आदेश दिया कि जब ज़रुष होगी तुम आज आना आप समझे कि वो भाग गया उसने कहा कि 12 ब्राहिंसन स्क्वाइर हमारा है उसी तरह से संजै भंडारी का जो आने वाला एसर UK कोट ने जो आदेश किया है उसमें ये बात कहा है कि दमाद जी का वो मकान है आप क्यों भाग रहे हैं तो जो मैंने आपको कहा कि यह जो अविश्वास प्रस्ताव है सर यह अविश्वास प्रस्ताव का जो मूल मंत्र है कि बेटे को जो है सेट करना है और दमाद को भेज करना है